हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। तो आज हम बात करने वाले एक्सरसाइज 7.3 के एग्जांपल्स की। इससे पहले हमने थ्योरम्स देख लिए हैं, अगर किसी बच्चे ने नहीं देखी है तो प्लीज़ देख लो उसको, समझ लो उसको, काम की बातें हैं, ऐसे तो बनाया नहीं वीडियो ना, चलो फिर भी चलो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं देखिए कोशिश करूंगा यार, देख ही ले एक बार, ठीक है। एग्जाम्पल 1, इन फिगर एडी, एक एडी है, अच्छा, is the bisector of angle A. अरे ये तो बाइसेक्टर वाली थ्योरम लग रही है मेरे को, तो बोले डायग्राम तो बनाओ, मगर रुको, ये ऐसा कुछ डायग्राम बुक में गिवन है वही बना लेते हैं। ये बोला एक एबीसी ट्राइंगल है, इस एबीसी ट्राइंगल में जो एडी है वो एंगल ए का बाइसेक्टर है, मतलब this angle is equal to this angle. If BD is 4 centimetre, this is 4 and DC is 3 and AB is 6। ये क्या है, डिटरमाइन कहाँ गया हमारा, डिटरमाइन एसी, ये इरेज कैसे हुआ भाई, चलो हो गया होगा। डिटरमाइन एसी, तो सिंपली सबसे पहले कहोगे in triangle ABC AD is bisector of angle A. तो हम यहाँ पे लिखेंगे बाइसेक्टर, इंटरनल बाइसेक्टर ना, जो हमने, अ, थ्योरम्स पढ़ी हैं इंटरनल और external bisector of angle of a triangle, वो वाला कॉन्सेप्ट लगाएंगे। तो उस वाली लाइन को तुम लिख लेना। तो तुम यहाँ पे क्या लिखोगे कि A B by A C is equal to B D by C D, ठीक है। कैसे, क्योंकि ए बी लाइन जब हमने लिखी तो इसके पास वाली लाइन लिखनी है, दैट इज एडजेसेंट साइड। फिर ए सी लाइन तुमने लिखी तो उसके जस्ट पास वाली, अभी पास वाली कौन सी, जिस लाइन के तुम्हारे पार्ट्स हुए हैं, जैसे इस वाले पार्ट, इस वाली लाइन को इंटरनली डिवीजन किया है, डी पॉइंट ने इंटरनली डिवाइड किया है, इसलिए हम इसको इंटरनल डिवीजन बोलते हैं। एक हम पढ़ेंगे एक्सटर्नल डिवीजन, जो, अ, एग्जाम्पल पढ़ेंगे, ठीक है ना, ध्यान रखना उसमें। तो ए बी की वैल्यू तुम्हें गिवन है 6, ए सी की वैल्यू तुम्हें फाइंड आउट करनी है, बी डी की वैल्यू 4 अपॉन 3। तो यहाँ से तुम कहोगे ए सी की वैल्यू आएगी, ए सी वैल्यू आएगी six into three by four, तो 2 और 3, दिस इज नाइन बाई टू, और नाइन बाई टू की वैल्यू क्या होती है भाई, क्या होती है जल्दी बताओ मुझे। नाइन बाई टू की वैल्यू 4.5 होती है क्या? यस, तो you can write here this is 4.5 centimetre. Can I check the answer? एक मिनट रुक जाओ, चेक कर लेते हैं यार। यस, 4.5 आ रही है, वेरी गुड, समझ में आया सबको। तो सिंपल सा एग्जाम्पल था, क्योंकि स्टार्टिंग में थोड़ा सिंपल रहना भी चाहिए। चलो नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर 2 देखते हैं। In figure A D is the bisector of angle B S C. अब ए, अभी थोड़ी देर पहले एंगल ए नाम लिया था इसका, अभी बी एस सी बोल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, घबराना नहीं है कि बी एस सी क्या होता है। बी एस सी उसी एंगल को बोलते हैं, या बोल सकते हैं अपन एंगल ए को बोलते हैं। एंगल के नाम 3-4 तरीके से लिखा जाता है, ठीक है, तो मैं इसलिए इसको बोल देता हूँ, ये है मेरा ट्राइंगल ए बी सी, बुक में ऐसा ही गिवन है मुझे। तो ये जो एंगल ए है इसको बाइसेक्ट करने वाली लाइन यहाँ से गुजरी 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 और यहाँ पे आके डी पे अटक गई वो, तो ये एंगल को क्या कर रही है, बाइसेक्ट कर रही है। इफ ए बी इज 10, मैंने कहा okay A B is 10, A C is 14, okay.
बी सी, अच्छा अब यहाँ पे लिखना पड़ेगा बी सी सिक्स सेंटीमीटर है, तो मुझे बोला बी डी और सी डी निकालो। अब बी डी और सी डी निकालने के लिए हमें पता तो चल रहा है बी डी सिक्स सेंटीमीटर, तो या तो एक काम कर सकते हो तुम कि बी डी को बी डी रखो, सी डी को सी डी रखो, या फिर तुम लेट कर लो कि this is x, let B D is x centimetre. तो बी डी अगर एक्स है तो तुम कहोगे बी डी की वे-, अ, बी सी की वैल्यू होती है बी डी प्लस डी सी। तो अगर मैंने बी डी को एक्स ले लिया और बी सी सिक्स गिवन है तो डी सी की वैल्यू इससे मैं एक्स की टर्म में निकाल पाऊंगा, that is x minus six. Clear है? Sorry sorry six minus x होगा, एक्स माइनस सिक्स नहीं होगा, सिक्स माइनस एक्स। अब यहाँ पे कई बच्चे सोच रहे होंगे एक्स नहीं लें तो क्या करें, कोई दिक्कत नहीं है बच्चा, अगर तुम एक्स नहीं लेंगे हम तो अभी ये क्वेश्चन आप इजीली कर सकते हो। कैसे? B C is B D plus D C, B D को आप बी डी रखो तो डी सी की वैल्यू बी डी की फॉर्म में निकाल लो, B C minus B D, that is six minus B D, तो भी ये क्वेश्चन हो जाएगा तुम्हारा। अगर कोई बच्चा, अ, इस तरीके से अगर आप करना चाहते हो तो आप इस तरीके से भी कर सकते हो, ठीक है, डोंट वरी। तो मैंने कहा ठीक है, यहाँ तक कहानी ठीक है, तो हमें पता चल रहा है एंगल ए को बाइसेक्ट कर रही है, तो हम इंटरनल डिवीजन वाला कॉन्सेप्ट लगा देते हैं, ए बी बाई ए सी हो जाएगा, एंगल को बनाने वाली साइड का रेशियो, जो साइड डिवाइड हो रही है उसमें बी है तो बी के हिसाब से मैं बी डी लिख देता हूँ, और यहाँ पे सी है तो सी के हिसाब से सी डी। मैं देखो दोनों तरीके से समझा रहा हूँ, तुम जैसा तुम्हें अच्छा लगे वैसा तुम इसको अंडरस्टैंड कर लो। तुम्हें ए बी की वैल्यू गिवन है टेन, ए सी की वैल्यू गिवन है fourteen, that is equal to B D तुमने एक्स लेट किया है और सी डी तुम्हारा आया है सिक्स माइनस एक्स। अभी तुम यहाँ से इसको कैंसिल कर लो टू से, तो ये आएगा फाइव बाई सेवन। तो अब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो five into six x minus, sorry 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 क्या लिख रहा हूँ मैं, सिक्स माइनस एक्स हो जाएगा यहाँ पे dear, that is equal to seven x. और थोड़ा सा अंदर मल्टीप्लाई करोगे that is thirty minus five x is seven x, और मुझे लगता है थर्टी इधर ही रखना पड़ेगा, seven x minus five x करना पड़ेगा तुम्हें, तो टू एक्स की वैल्यू आएगी थर्टीन, तो एक्स की वैल्यू आएगी thirty by two, that is fifteen centimetre. This is our x, है ना। बट ये तो नहीं आना चाहिए था यार, ऐसे तो, ऐसा तो नहीं आना चाहिए था कुछ तो। अच्छा अच्छा ये प्लस हो जाएगा तो यहाँ पे आएगा ट्वेल्व, और ये यहाँ पे ट्वेल्व आएगा तो अब इसको कैंसिल करो, टू से करोगे तो फिफ्टीन बाई सिक्स, फिर थ्री से करोगे तो थ्री से आएगा, कितना आएगा थ्री से, जल्दी बताओ मुझे, थ्री से कितना आएगा, ये थ्री से आएगा five by two, that is two point five centimetre, क्योंकि अगर फिफ्टीन आ जाता तो फिर सिक्स से बढ़ा गया ना। अब अगर ये टू पॉइंट फाइव है तो डी सी की वैल्यू निकालनी है तो six minus two point five कर लो, that is five point three, three point five centimetre. This is your D C. Clear हो पाया सबको? सिंपल सा था ना, ज़्यादा हार्ड नहीं तो। चलो नेक्स्ट करते हैं एग्जाम्पल नंबर थ्री। इस एग्जाम्पल को थोड़ा सा अच्छे से समझने की कोशिश करना क्योंकि ये थोड़ा इंपॉर्टेंट लग रहा है। कैसे लग रहा है? क्योंकि इसमें स्टेप्स कुछ अलग है। If the diagonal B D of a quadrilateral A B C D, अब इसका डायग्राम अगर तुमने मान लो ऐसे बना दिया, स्क्वायर तो मत बनाना, एक पैरेललोग्राम जरूर बना सकते हो, ठीक है। ये तुमने इसको पैरेललोग्राम बनाने की कोशिश की, तुमने कहा ये मेरा एक क्वाड्रिलेटरल है जिसका नाम मैं किधर से भी रख सकता हूँ ना, डोंट वरी, एक ज़रूरी नहीं है बुक वाला नाम ही रखो। मैंने फॉर एग्जांपल इधर से रखा, तुम बुक वाला चेक कर लेना, ए बी सी डी। उसने कहा जो डायगोनल बी डी है, मैंने कहा ये रही मेरी डायगोनल बी डी, ये जो डायगोनल है बाइसेक्ट कर रही है बोथ एंगल बी और एंगल डी को, मतलब ये वाला एंगल का पार्ट इसके पार्ट के इक्वल है और this angle is equal to this angle. अब यहाँ से हमें शो करना है A B by B C is equal to A D by C D. तो ये वाला कॉन्सेप्ट देख के मेरे को लग रहा है कि यार ये कहाँ से आएगा, ये तो, अ, साइड से आता है, मतलब साइड है ना नाम, तो साइड का नेम और एंगल बाइसेक्ट, मतलब एंगल बाइसेक्टर ऑफ थ्योरम लगेगी, बट कौन सी, ट्राइंगल तो दिख ही नहीं रहा। तो मैंने कहा एक बार दूसरी डायगोनल को मैं ज्वाइन करके देखता हूँ। तो मैंने देखा यार जब दूसरी डायगोनल है दोनों आपस में ओ पॉइंट पे कट कर रही हैं, तो एक ट्राइंगल मेरा कुछ इस टाइप से बन रहा है। देखो मैं अलग से डायग्राम बना के दिखा रहा हूँ, तुम्हें समझने की कोशिश करना। ये यहाँ पे है ए, यहाँ पे डी और यहाँ पे सी, और यहाँ से एक ए ओ डी से ओ ड्रॉ है जो इस एंगल को बाइसेक्ट कर रही है। अगर बी डी बाइसेक्ट कर रही है तो O is the part on D B, भाई ओ जो है वो डी बी पे ही तो है, तो इसका मतलब डी ओ भी बाइसेक्ट करेगी डी को। तो यहाँ से एक थ्योरम लगती हुई मुझे दिख रही है, that is internal bisector, angle bisector of triangle. तो कहना है राइट कि डी को बनाने वाली साइड कौन सी है, अब, अब काम आएगा डी, एंगल डी को बनाने वाली साइड, डी को बनाने वाली साइड ए डी और ए सी है, वो किसके इक्वल होंगी, इस डी सी साइड के पास में कौन सी पार्ट है, दैट इज सी ओ, यस और नो, डी सी के पास। तो अच्छा मैंने ए सी लिख दिया क्या, सॉरी, यहाँ पे नीचे ए डी और डी सी आएगा, ये सी ओ भी मैंने गलत लिख दिया फिर तो। Okay, you can write here D C. अब मुझे डी सी के पास वाली साइड ढूंढनी है, तो डी सी के पास में मेरी कौन सी साइड है बच्चा, ओ सी, तो you can write here O C. आप कहोगे ए डी के पास में कौन सी साइड है, मैंने कहा ए डी के पास में ए ओ, तो I can write here A O. This is my equation 1। फिर मैंने कहा कोई दूसरा ट्राइंगल बताओ, आपने कहा ये रहा, क्या नाम है इस ट्राइंगल का, देखो अच्छे से दिख रहा है। जब तक सेपरेट मैं, मैं देखो जब भी, अ, ये चैप्टर पढ़ाता हूँ तो मैं सेपरेट डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूँ। ज्योमेट्री के जितने भी क्वेश्चंस होते हैं उनको अगर सेपरेटली डायग्राम बना के तुमने करना सीख लिया तो बहुत ईजी है तुम्हारे लिए। इस वाले ट्राइंगल में मुझे थ्योरम लगती हुई दिख रही है internal bisector, angle bisector of triangle. तो मैंने कहा कैसे लिखूंगा नाम, मैंने कहा एंगल कौन सा है, बोला एंगल बी, तो एंगल बी को बनाने वाली दो साइड कौन सी है, that is A B by A C. बोले okay, so here you can check, ये ओ पॉइंट है, ए बी के पास में साइड है यहाँ पे ए ओ, मैंने कहा ओके। बी सी के पास में साइड है ओ सी, ठीक है। तुमने इक्वेशन 1 और 2 में कुछ ऑब्जर्व किया, yes, R H S part are equal in both the triangles, तो you can write here L H S also equal in the triangles, uh, in the equations, A B upon A C is equal to A D by D C. क्या यही प्रूव करना था तुम्हें? This you can write by the equation 1 and 2।
समझ में आया ना, कितना इजी था, बस स्टेप समझने हमें ट्राइंगल ढूंढना है। जब भी रेशियो दिखे और एंगल बाइसेक्टर की बात करें तो क्या ढूंढना है तुम्हें, ट्राइंगल ढूंढना है। चलो नेक्स्ट करते हैं एग्जाम्पल नंबर 4। ये रहा तुम्हारा एक नंबर का एमसीक्यू। बोले ऐसे कैसे कह रहे हो, मैं ऐसे कह रहे, ऐसे कैसे कह रहे हो सर आप? मैंने कहा रुको तो, सुन तो सही बात को। ये एक थ्योरम भी बन जाती है, ये वाला जो एग्जाम्पल है एक थ्योरम भी, और ये एग्जाम, अ, सीबीएसई के एग्जाम में भी आया हुआ है। बोले कैसे समझाओ हमें, मैंने कहा रुको। If the bisector of an angle of a triangle, एक ट्राइंगल के एंगल का बाइसेक्टर, मैंने कहा ये मेरा एक ट्राइंगल है, ध्यान से समझना, मैं अभी तक ऐसे ही ट्राइंगल तुम्हारे लिए बनाता हूँ, फिर से वही बना रहे हैं। इसका नाम हम रख लेते हैं पी क्यू आर, कुछ अलग रखते हैं तो थोड़ा सा अलग कुछ नया सीखने को मिले। तो एक एंगल का बाइसेक्टर, मैंने कहा इसी का बना लेते हैं यार, इसका सामने जाके मान लेते हैं इसको टी पे कट कर रहा है, बाई इंटरसेक्ट कर रहा है, ठीक है ना, ठीक है। ये एंगल का बाइसेक्टर भी है, एंगल पी के दो पार्ट करके निकली है लाइन, PT line angle P के वर्टेक्स के दो पार्ट करके निकली है। Bisect the opposite side also, मतलब जो लाइन एंगल को बाइसेक्ट करके आ रही है वो अपोजिट साइड को भी बाइसेक्ट कर रही है। Okay, prove that the triangle is isosceles, तो जो तुम्हारा ट्राइंगल पी क्यू आर है वो आइसोसेलेस है। अब यहाँ पे तुम देखो जो एंगल बाइसेक्टर है वही मीडियन है, दिख रहा है तुम्हें। This line also you can say median. Why median? Because median वही होती है जो अगले वाली साइड को मिड पॉइंट पे ज्वाइन करती है। किसी वर्टेक्स से तुम ऐसी लाइन ड्रॉ करो जो अगले वाली साइड को मिड पॉइंट पे ड्रॉ करती है। तो यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है, इस लाइन को हटा दो, इस आइसोसेलेस वर्ड को हटा दो, तो ये एक, एक नंबर का क्वेश्चन बन गया तुम्हारे को। ऑप्शन में आइसोसेलेस मिल सकता है, इक्विलेटरल मिल सकता है, राइट एंगल मिल सकता है, नन ऑफ दीज मिल सकता है, या कुछ भी मिल सकता है, ठीक है। तो you can say if the bisector of an angle of a triangle bisect the opposite side, वो अपोजिट साइड को भी बाइसेक्ट करे। कैसे याद रखेंगे कि अगर एक ट्राइंगल के वर्टेक्स से एक लाइन ड्रॉ करूं जो उस वर्टेक्स के एंगल को भी बाइसेक्ट करे और सामने वाली साइड को भी बाइसेक्ट करे, तो इस ये सिचुएशन ओनली आइसोसेलेस ट्राइंगल में हो सकती है। और अभी हमें प्रूव भी करना है, तो हम बोलेंगे एंगल पी बाइसेक्ट कर रहा है, तो मैं यहाँ पे, अ, इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम लगा देता हूँ। तो क्या लिखूंगा उससे, मैं देयरफॉर का साइन इसलिए लगा रहा हूँ। तो you can write here P Q by P R, why? Because P पे एंगल बन रहा था वो जिसको बाइसेक्ट करके निकला, तो पी एंगल पी क्यू और पी आर की हेल्प से बना था। पी क्यू के जस्ट पास में लाइन है Q T upon, P R के जस्ट पास में लाइन है R T, adjacent side R T. और तुम चेक कर सकते हो, देखो क्यू और आर के वर्ड यहाँ पे काम में है, ऐसे भी याद रख सकते हो। Since Q T is equal to R T, why? तुम्हें लिखना पड़ेगा क्यों है इक्वल, क्योंकि ये हमें गिवन है कि पी टी इंटरसेक्ट या बोल सकते हो bisect Q R, this why, that's reason कि P T bisect B R, okay, bisects B R. So you can say here P Q by P R is equal to, अब तो तुम क्यू टी की जगह आर टी रख दो, R T by R T, ठीक है, कट गया। तो P Q by P R किसके इक्वल आया, वन के इक्वल। और यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो तुम क्या लिख सकते हो, P Q is P R. तो एक ऐसा ट्राइंगल है जिसमें दो साइडें इक्वल है, क्या तुम उसको आइसोसेलेस बोल सकते हो? आगे लिखवाने की जरूरत नहीं है तुम्हें, समझ में आया? तो इस क्वेश्चन को तुम लिख लेना और मेरे को भी याद दिला देना, जब मैं एमसीक्यूज का क्वेश्चन बनाऊं तो इसको मैं, अ, कैसे भी करके ज्वाइन करा लूं, क्योंकि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। ठीक है, चलो नेक्स्ट करते हैं एग्जाम्पल नंबर फाइव। ये एग्जाम्पल इस टाइप का है कि इसमें दो टाइप की थ्योरम लगेंगी, मतलब अभी तक जो तुमने ट्रायंगल चैप्टर में पढ़ा है वो दोनों चीजें काम की आने वाली है, मतलब बाइसेक्टर वाली भी और बीपीटी थ्योरम भी। चलो कैसे देखो, ये कह रहा है एक ट्राइंगल है पी क्यू आर, मैंने कहा ओके मेरा ट्राइंगल ये रहा, मैं ना अभी शेप से बना लेता हूँ ताकि तुम्हें भी थोड़ा अच्छा लगे। ठीक है, बस इसमें ये है कि चा-, ये इक्विलेटरल बन जाता है कभी कभी, ये इससे तुम आइसोसेलेस ही बना सकते हो, तो मैं एक बार बना लेता हूँ। ठीक है, डरना मत यार इस बात को, अदरवाइज मत लेना कि सर आप ये क्या बना के दे रहे हो। The bisector of angle B meets A C. मैं बोला ये मेरा अगर ये ए है, एक बार रुको, अगर मैं बोलूँ this is A, this is B और दिस इज सी, ठीक है, और एंगल बी का बाइसेक्टर जो है वो ए सी को डी पे मिलता है, मतलब ऑब्वियसली मिलेगा ही कि मिलेगा। तो बी से तुम अगर कोई बाइसेक्टर ड्रॉ करोगे वो आके वहाँ से एंगल बाइसेक्टर करेंगे तो लगभग यहाँ मिलेगा ना, तो दिस इज आवर डी, और यहाँ से तुम बोल सकते हो this angle is equal to this angle, this, okay clear है, B D is the bisector of angle B. Okay, a line P Q parallel to A C, अच्छा मैं ग्रीन कलर की लाइन ले लेता हूँ जो ए सी के पैरेलल है, तो मैं कहा यहाँ से मैं एक पी क्यू लाइन ड्रॉ कर सकता हूँ जो ए सी के पैरेलल दिखे। Okay, you can say this is P and this is Q and this line is parallel to this line. Okay ठीक है, हमें डरा रहा है बस कुछ नहीं कर रहा। तो कह रहा है, अ, A B, uh, meets A B B C and B D, ये ए बी को भी कट करेगा, बी सी को भी कट करेगा और बी डी को भी कट करेगा। देखो इसने ए सी के पास में कौन सा पॉइंट बताया, पी, मैंने सही लिखा है, ठीक है। बी सी के पास में कौन सा पॉइंट बताया, Q, second word, okay Q भी सही लिखा है। और बी डी को कहाँ पे कट करेगा, आर पे, तो मैं यहाँ पे आर लिख दूँ। चलो अब हमें कह रहा है सो दैट क्या P R upon B Q है, पी आर, पी से आर अपॉन बी से क्यू, अच्छा ठीक है, क्यू से आर, क्यू से आर, बी से पी, बी से पी। तुम्हें लग रहा है इस ट्राइंगल की बात कर रहा है, वो क्या ट्राइंगल बी पी क्यू की बात कर रहा है, क्योंकि इससे बाहर की कोई बातें वो इसने लिखी नहीं है। आपने कहा हाँ, मैंने कहा ट्राइंगल बनाते हैं एक बार, मैंने कहा ये ट्राइंगल अगर उसने ऐसे समझ के हमें बताया है, एक बार मैंने डायग्राम थोड़ा सा अलग किया है क्योंकि ऊपर जगह नहीं थी। ये है, ये बी है, ये पी है, ये क्यू है और ये आर है, और ये बाइसेक्ट करती हुई निकले। तो इस ट्राइंगल में बाइसेक्टर थ्योरम लग सकती है, क्या लगेगी, B P by B Q. क्यों लगी भाई, क्योंकि एंगल बी को बनाने वाली एक साइड ये है और एक साइड ये है, और इसके एडजेसेंट साइड कौन कौन सी है, ध्यान से देखो। बीपी के पास में है पी से आर, ध्यान से देखना पी और पी, ये भी याद रखा करो। बी से क्यू के पास में है क्यू से आर, ओके, और इसने क्या किया, पी से आर को बी से क्यू से मल्टीप्लाई, तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकता हूँ। देखो ये ऑब्जर्व करना पड़ेगा हमें, तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो P A into B Q होगा कि नहीं होगा, okay, that is equal to Q R into B P, yes Q R into B P भी होगा। तो ये तो सिंपल सा सोल्व हो गया। तुम्हें लिखना कैसे तुम्हें पता ही होगा कि in triangle B P Q by angle bisector theorem we can say B P by B Q is equal to P R by Q R. तो ये फर्स्ट पार्ट तो हमारा सोल्व हो गया। मैंने कहा यार सेकंड पार्ट में क्या पूछना चाह रहा है मेरे से, बोले सेकंड पार्ट में कह रहा है A B into C Q, कहाँ ए बी, ए बी पूरा, अच्छा सी क्यू छोटा सा, अच्छा ठीक है, सी क्यू ध्यान से देखना यहां से लेके यहां तक की बात कर रहा है कुछ, बी सी, बी सी पूरा, ओके, अपॉन में ए पी इंटू ए पी, अच्छा ए पी इस छोटे वाले की बात कर रहा है इसकी, अरे ये तो पहले लाइन के पास की बात कर रहा है, मतलब in triangle A B C P Q is parallel to A D, A B, A C sorry. तो हम बीपीटी थ्योरम से क्या लिख सकते हैं, बीपीटी थ्योरम से हम लिख तो बहुत को सकते हैं, बट हमारे को जो नाम चाहिए वो लेना है, मतलब ए बी पूरा चाहिए और बी सी पूरा चाहिए। तो मैंने कहा ठीक है, इधर मैं अगर ए बी रखूंगा तो उधर मेरे को बी सी रखना पड़ेगा, ये रूल है मेरे पास, ठीक है भाई। ये ट्राइंगल ऐसे है भाई, ये ट्राइंगल तुम्हारा ऐसे है, यहाँ पे P है, यहाँ पे Q है, यहाँ पे B है, यहाँ पे A है और यहाँ पे C है। कोई बच्चा अगर इसको B Q by P A is equal to, sorry B A by P A is equal to B C by Q C लिख सकता है, ध्यान से सुनना, एक तो ये रेशियो तुम लिख सकते हो, और इससे क्या लिख सकते हो तुम, लिख सकते हो B P by P A is equal to B Q by Q C. But लिखना क्या है वो डिपेंड करेगा तुम्हें क्वेश्चन में पूछा क्या क्या है। उसने मेरे को पूछा क्यू सी और पी ए बी बोला, देखो यहाँ पे मेरे को ए बी दिखा, तो मैं अगर इधर ए बी लिखूंगा तो इधर इक्वल, इक्वल में मुझे बी सी लिखना पड़ेगा, ओके। फिर वो बोला सी क्यू, मैं कहा सी क्यू किधर लिख सकता हूँ मैं, इसके नीचे सी क्यू लिख सकता हूँ, ओके। तो इसके नीचे अगर सी क्यू लिखा तो उधर तो ए पी आएगा और वो मुझे चाहिए ए पी। अब इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो A B into C Q is equal to B C into A P आएगा कि नहीं आएगा। देखो समझने की कोशिश करो यार, देखो कितना ईजी है, है ना। हमें तो ये पता चल गया, देखो दिक्कत क्या आ रही है, ये पता चल गया, बट लिखना क्या है वो पता नहीं चल रहा। उसके लिए हमें देखना पड़ेगा वो पूछ क्या रहा है, उसमें जो पार्ट्स पूछे वही पार्ट्स हमें कंसीडर करने हैं। तो उस कंसीडर करने के लिए मैंने कहा था बीपीटी थ्योरम तुम कैसे भी लिख सकते हो, मतलब रेशियो कैसे भी लिख सकते हो, बहुत सारे तरीके होते हैं रेशियो लिखने के, तो डायरेक्ट लिखना सीखते हैं अपन, ओके। समझ में आया? चलो नेक्स्ट करते हैं एग्जाम्पल नंबर सिक्स। ये जो एग्जाम्पल है ना, ये एग्जाम्पल इस टाइप के एग्जाम्पल एमसीक्यूज में भी आ सकते हैं, बट तुम्हें यहाँ पे समझना क्या है वो समझो पहले तो, कि यहाँ पे एरिया वर्ड दिखते ही बच्चों के दिमाग खराब हो जाते हैं।
क्योंकि एरिया इसके बाद एक कॉन्सेप्ट आएगा अपने पास कि दो सिमिलर ट्राइंगल के एरिया का रेशियो क्या होता है, तो उनका दिमाग सीधा जाता है, बट वहां पे पावर स्क्वायर में होती है, तो हम उस तरीके से भी कर सकते हैं, बट अभी एक बार, अ, जो अभी तक मेथड है उससे करके देखते हैं। हमारे पास दो ही प्रॉपर्टी है ना अभी, एंगल बाइसेक्टर वाली और बीपीटी थ्योरम वाली, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। और हमारे को ऐसा एमसीक्यूज भी मिल सकता है कि एक ट्राइंगल एबीसी हो जिसमें AD is the bisector of angle P, कि AD is the bisector of angle P लिख दिया यार मैंने यहाँ पे, ए है सॉरी, यहाँ पे एंगल ए है, ओके गलती से लिख दिया कि एंगल ए का बाइसेक्टर है एंगल डी। तो इतनी बातों से तुम क्या लिख सकते हो, जल्दी से बताओ मुझे। इतनी बातों से हम लिख सकते हैं ए बी बाय ए सी की value B D by C D के इक्वल हो गया, ये बात लिख सकते हो, ओके। फिर उसने कहा कि प्रूव करो area of triangle A B D, कहाँ ए बी डी, ये छोटे इधर वाला दिख रहा है, इधर वाला, ये जो ट्राइंगल है ए बी डी है और इस ट्राइंगल का नाम ए सी डी है। इन दोनों ट्राइंगल्स के एरिया का ratio A B by A C होगा, ये प्रूव करो। तो ये तुम्हारा एमसीक्यूज बन सकता है कि वो पूछ ले इसका रेशियो क्या होगा और नीचे तुम्हारे इस टाइप, इस टाइप के चार पा-, अ, चार ऑप्शन दे देगा तुम्हें। तो ध्यान से देखना। मैं बोला कि अगर मुझे ट्राइंगल का एरिया निकालना है तो उसमें एक परपेंडिकुलर लाइन होनी चाहिए, आपने भी कहा जरूर होनी चाहिए, तो मैंने कहा यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, दिस इज परपेंडिकुलर। अब यहाँ पे समझने वाली बात बहुत सारी है भाई तुम्हारे लिए। बोले कैसे, मैंने कहा रुको, मैंने कहा अगर ये परपेंडिकुलर है तो यहाँ से तुम एक नाम दे दो P, you can say A P is perpendicular on B C. इससे क्या फायदा हुआ, इससे एक फायदा तो ये हुआ कि एक ट्राइंगल है तुम्हारा ये वाला, जिस ट्राइंगल का नाम है तुम्हारा ए बी और डी, जिसके अंदर तुम्हें परपेंडिकुलर दिख रहा है, तो सबसे पहले तुम कहोगे this is the height of the triangle. और हमें कोई ट्राइंगल का एरिया निकालना होता है तो एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, half into base into height, होता है कि नहीं होता? और जिस पे हाइट ड्रॉ होती है वही साइड बेस होती है। तुम कहोगे this is half into base हो गया यहाँ पे बी डी और हाइट यहाँ पे हो गई ए पी। यस और नो, ठीक है, ये बात समझ में आई। ये किसका एरिया है, ट्राइंगल ए बी डी का एरिया है, ए बी डी का एरिया निकाला है मैंने, ओके। अब मैं अगर दूसरा ट्राइंगल बनाने जाऊं, ध्यान से समझना भाई, ये बात कईयों को हजम नहीं होती है, आज हजम कर लो इस बात को। अगर मैं बोलूं कि ये ट्राइंगल मेरा ए डी सी है और यहां से लेके यहां पे परपेंडिकुलर है, इस ड-, इस लाइन को आगे प्रोड्यूस करने पे ये पी, तो इस ट्राइंगल की हाइट क्या ए पी है? ये बात कईयों को हजम नहीं होती, पहली बात। अगर ए पी हजम भी हो जाती है तो उनको ये समझ में नहीं आता कि हम डी सी क्यों ले रहे हैं, बेस को डी सी क्यों ले रहे हैं। भाई यहाँ पे हाइट तुमने ऑब्जर्व कर ली, चलो हाइट तुमने समझ ली कि पी, ए पी है, फिर उनको दिक्कत होती है बेस आपने सी डी क्यों लिया, बेस तो पी डी, पी सी होना चाहिए था। बट हमें, मैं तुम्हें पहले भी बता चुका हूँ कि ट्राइंगल की साइड को कंसीडर करना है, तो कौन सी साइड को प्रोड्यूस करने पे प-, बाहर जाके परपेंडिकुलर ड्रॉ हुआ, डीसी साइड को, तो हम साइड डीसी लेंगे, ठीक है। ये बात भाई तुम हजम करो या ऑब्जर्व करो, कैसे भी करो। तो मुझे बताओ इसका एरिया क्या लिख सकते हो इस ट्राइंगल का, तुम कहोगे area of A D C triangle is half into base कितना है, बेस हम लेंगे डीसी को और हाइट कितनी लेंगे एपी को। अब हमसे वो एरिया ए बी डी और ए सी डी का रेशियो पूछ रहा है, area of A B D upon area of A C D पूछ रहा है। तो तुम कहोगे this is equal to half into B D into A P, मैंने कहा ओके, अपॉन ए सी डी का ट्राइंगल का एरिया है half into D C into A P. मैंने कहा ए पी से ए पी कट गया, हाफ से हाफ कट गया, तो किसके इक्वल आ गया B D by D C. But मुझे पूछा तो उसने A B by A C है। मैंने कहा अभी थोड़ी देर पहले मैंने लिखा था B D by C D की वैल्यू किसके इक्वल है, ए बी बाई ए सी के इक्वल है। तो can I put here A B by A C, और ये मेरा पार्ट कॉन्सेप्ट और प्रूव हो गया। कितना सिंपल सा क्वेश्चन है। इसमें मेरे हिसाब से जो बातें दिक्कत कर सकती हैं वो एक तो, अ, एरिया कैसे निकालते हैं वो, दूसरा ये जो ऑब्ट्यूज एंगल ट्राइंगल है उसमें जो हाइट होती है उसमें साइड बी सी, अ, साइड कौन सी लेते हैं, ये प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी कॉमन रेशियो वाली चीजें, तो घबराने की ज़्यादा जरूरत नहीं है। ये थे हमारे क्वेश्चंस। और नेक्स्ट पार्ट में हम फर्दर एग्जाम्पल्स करेंगे। अभी तक हम 6 एग्जाम्पल कर रहे हैं ताकि तुम इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लो टाइम निकाल के, क्योंकि छोटे वीडियो बनाने का मोटिव भी कभी-कभी होता है कि बच्चे ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं देख पाते हैं और वो उस कॉन्सेप्ट को नहीं समझने की कोशिश करते हैं। तो तुम क्वेश्चन सोल्व करने में आओ, कॉन्सेप्ट समझो कि क्या-क्या हो रहा है। मैंने यहाँ पे तुम्हें 2 टाइप के क्वेश्चन बता दिए हैं एमसीक्यूज में, अगर तुमने ऑब्जर्व किया हो तो, नहीं किया तो प्लीज एक बार वीडियो को रिवाइज करके देखो, तुम्हें ऑब्जर्व हो जाएगा। Okay, thank you, have a nice day.